जवलपूर में महापूर जगत बहादुर सिंग अन्नू की अध्यक्षता में मेयर इन काउंसल की बेठक महापूर कारियले में आयोजित की गई जिसमें शहर के नागरिकों के हितों एवं अधियो सरशना एवं विकासकारियों से सम्मनित प्रस्तावों पर सार्तक रूप से चर्चा की गई और विकासकारियों को कराय जाने के लिए प्रस्ताव पारित किये गए इस अउसर पर महापूर जगत बहादूर सिंग अन्नू ने बताया कि अब अपने अपने वाडों में पाशत सड़क नाला नाली के निर्मान के अलावा अन्य अधियो सरशना एवं विकास के कार्य करा सकेंगे इसके लिए मेयर इन काउंसिल की बेठक में 25 करोड 60 लाख रुपे की पुनरिक्षित बजट की मंजूरी दे कर सदन को अग्रेशित किया गया उन्होंने बताया कि जबलपुर शहर में प्रदेश का सबसे उचा 75 मीटर का द्वश तिलवारा इस्तित गांधी समारक परिसर में लगाया जाएगा महापुर अन्नु ने बताया कि लीज नवीनी करण के 62 प्रक्रणों की स्विक्रती प्रदान की गई मेयरिन कांसिल की बेटक में पूर्व महापुर स्वर्गी पंडित विश्वनाद दुबे एवं स्वर्गी सुबाश चंद्र बेनर जी की प्रतिमा स्थापित करनी को संबंधी प्रस्ताव की भी मंजूरी दी एवं सदन को अग्रेशित किया इसके अलावा भी शेहर विकास के अन्य विश्यों पर भी चर्चा हुई और प्रस्ताव पारित किये गए मेयरिन काउंसिल के सच्चियो केसी पांडे आदी उपस्तित रहे अन्य चक्रे एम AIC में पारित की यह आने वाले समय में सदन में पारित होने के बाद हमारे हर वार्ड में 40 से 50 लाख रुपए के कार जो हमारे पार्शद महोड्य नहींная Assistant करेंगे उनके कहने पर वह काम हर वार्ड में छालू होंगे आप सूछ सकते हैं कि हर ward में अगर 50-50 लाग 40-40 लाग के अगर काम होंगे तो आने वाले समय में वार्ट के अंदर की स्थिति जो है लगबख 3-4 मेंने के अंदर बहुत बहूत बेहतर मिलेगी पहले से एक तो मुद्दा था उसके अलावा लगबख 60 से उपर परक्रान हम लोगों ने लीस के किये हैं, मानी विशनाद दोवे जी के जो प्रतीमा लगनी उसके इस्थान तै करना था, मानी बेनर जी जी का इस्थान तै करना था, ऐसे बहुत सारे उसमें मामले थे जो आज M.I.C. में हम लोगों ने पारित करिये हैं, प्रमुक से आशेश बात्रे की रिपोर्ट